विल्कम बाग टुआ चैनल यह थोड़ा सा डाइसी वीख है तो अपने एक गाप डाउन देखा था और आज अपने गाप अप देखा है तो निफ्टी का चार्ट है एक छोटे से रिफ्रेंस के लिए दोस में डिसकस कर लेता है तो एक अच्छा सपोर्ट जोन है अराउंड 16 3,800 लेवल्स वो कर रिस्पेक्ट हुआ और आज गाप अप हुआ एक छोटा सा को रिलेशन भी है आज के निफ्टी के लिए हो सकता हूं मैं गला तुम बट जो मुझे लगा वो मैं बता सकता हूं कर रिलाइस अपन देखता है रिलाइस का चार्ट बहुत इंपर्टन था आज खे लिए तो रिलाइस ने अपना जो ब्रेकव दिया था वह ल्तेमा खाल्री लिए और आज में रिलाइस वापिस उपर था मार्केट वापिस उपर एक चुटा सा को रिलेशन है में जरलीग अपना इंडेक्स पिछले वीक तक SDFC से कोरेलेट कर रहा था और येस वीक रिलाइंस से कोरेलेट कर रहा है चोटा सा कोरिलेशन है रिलाइंस को थोड़ा सा ट्रैक कर लीजिए निफ्टी थोड़ा-थोड़ा समझ जा जाएगा कि क्या कर रहा है अब ड़ेट मीन कि एवरी टाइम ये सेम बना जाएगा वो सकता है ये सी कोरेलेशन दो दिन के लिए वो कल से वापिस काम न करें वैट मेरे ओपिनियन में ये ये दो दिन हुआ वो सकता है शायद इसमें थोड़ा सा पार्ट रिलाइंस में प्ले कर रहा है है तो थोड़ा सा निफ्टी का को रिलिशन होगे है तो फ़र्स टॉक पर देड़े डिवर्ट ऑप और टेक का चार्ट है मैं मंतली दिखा देता हूं पहले चार्ट है कि अपन इसमें देखिए यहां पे एक मंतली ब्रेक आउट आता है इन मंत अफ जुला है और यह पिछले एक दो तीन चार पांट चेज़ाता रहा दस महिने से मोटा मुटी दस महिने से एक फ्लैग बना रहा है और अपने मंतली ब्रेक आउट को रीटेस्ट कर रहा है यह अब स्पेसिफिक लेवल्स पर आते हैं जो अपनको डेली चार्ट से मिलेंगे तो यहां पर एक अच्छा बेस बन रहा है तो सपोर्ट कम्स राधर स्टॉप लॉस कम्स अराउं एटी टी ट्री लेवल्स यहां पर आज एक ब्रिक आउट आता हो दिख रहा है आज थोड़ यह वाल्यूम का चार्ट है अस बहुत बढ़े वाल्यूम आए स्टॉप में स्टॉप लॉस अराउं एटी ट्री लेवल्स ब्रेक आउट कम्स आट नाइंटी ट्री ट्री लेवल्स अर गल यह 92-93 लेवल के आसपस पास प्रिटेस करता हो मिलता है तो तो तेन स्टॉप इस 90 के आसपास आएगा तीन चार रुपे है यह 100 क्रॉस करता है तो गुद टागेट संब्सक्राइड 115 और 130 लेवल तो पर्स्ट टॉप देए डॉला तरिवोट है सेखेंड इस पीपी यह प्रकाश पाइप यह भी एक बहुत लीन चार्ट है अपन मंतली से शुरू करता है है मंतली में यह यह यहां पर टॉप बनाता जुलाई में अ खाय वाज 1.90-470 खायी रूपीज कई बनाता यह को मंतली में चार्ट में clearly visible है अपन देली देखते है तो दिस आप्टरेंड है अ इन यहां से सिज्जेंबर एक अप्रेंट में चल रहा और आज मैं डेली चार्ट से कंफर मुन आ आ देखिए तरमगों देखने लिए यहां पर बहुत साइड़ी वाल्यज एसी साइडसि हन्वेस दॉस अुदू अवाया है कि तेक लिचा के फैट तक इसकसरा है यह चोटा सा breakout हुआ था, यह breakout retest भी हुआ so stop loss comes at 175 levels अगर कल stock इसी price पर मिलता, 194-195 levels पर so it's a good buy, 175 पर stop loss अथा 20.5 target comes around 220-225, वो all time high levels पर trade कर रहा है 15-20% stock आराम से देना चाहिए बदलब stop loss को अपना place कीजिये and all time high stock है, तोड़ असा right कर सकता है 3rd stock is Adani port यह stock एक बार अपने twitter पर भी डाला है 3 दिन पहले so पहले monthly देख रहा है, जैसा अपन सब में देख रहा है so Adani port में आज highest ever closing आया है जो यह June के महिने में top बना था, that was 901 आज का close आया 909.5, 910 रुपे का close आया, all time high close आया अब weekly में देखे, बहुत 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 रहा है, accumulation कर रहा है, stop same chart जैसे मैं अभी पहले बुला, twitter पर डला हुआ है बहुत पहले डाल जाता, 850 रुपीस के आज पास डाल जाता हो, यहाँ पर देखे, बहुत बधिया volume accumulation हो रहा है, यहाँ पर volumeלफा होने के बाद अब specific levels कि लेपन डेली में आ जाता है So this is daily chart for you अब daily में volume देखें See यहाँ पे बहुत बेतनी volume फिर यहाँ जब consolidate करने लगा तो यहाँ पे volume फिर dry होगा यहाँ पे वापिस अपराइज आया तो वापिस volume में अपराइज आया चार्ट बहुत वहतनी रग रहा है अदानी जी कुछ फ्लेवर में है सो ओवरॉल अगुट मिक्षर एक पर्फेक्क सेट बन रहा है स्टॉप लॉस कम्स अरॉंड 850 लेवल्स जो ट्विटर के लेवल्स कोई भाई कर रहे थे उन दो के लिए उनकी कॉस्ट उनका स्टॉप लॉस हो चुकी है और जो नया भाई करने का सोच रहा है उनके लिए स्टॉप लॉस कम्स आट 850 लेवल्स टारगेट्स कैंग बीईजी 950 लेवल्स एफेन स्टॉक है तो शाहिए थोड़ा दीरे मूव करें बट अदानी जी का फ्लेवर आ सकता है अधिस्टॉजर बले ही एफेन स्टॉक है अल्डे लेवल्स मेंशने है और ओंदी एंड ओंदी पो कैस्ट लेवल्स जो भी इनके विसिट्पक एफेन ओंडेट करना चाहिए वह उपकित की रिष्पक कीजिए और मैं लेवल्स आओंगी पोकैश कि इस प्रश्पक सब्सक्राइब खुब्स सब्सक्राइब वांच गैलांगी चाहिए निए देख लेंगे तो इस गेलार्ट मेंटल फो यू सेम मंतली से शुरू करता है सेम सेम स्टोरी अल्मस्ट कि यहां पर मंतली ब्रेक आया था स्टॉक मेंटल एटी एट अल्मस्ट आलो 90 रुपीज है यहां पर यहां पर यहां पर वीकली में देखता है यहां पर वही फ्लाइक से आज ब्रेक आउट आता हुँआ दिख रहा है वॉल्यूम्स का एक्यूमलेशन वहाँ ब्रेथरी था अभी दो दिन हुए वीक में आज का वॉल्यूम देखिए वीकली में अपन इसको डेली में देख लेगा था तो आज फाइनली स्टॉक में ब्रेक आउट आया है तोड़ा सा में ड्रैक कर देता हुआ इसके वीकली समझा तो आप यहां पर देखिए सब्सक्राइब एक चोटा सा रुपी रूपीन न्यमक स्टॉक हिर क का द है स्टॉक्त बाद बाद वाल्यम का स्टॉक grant ठीटरेंग, प्रेबिस मीट हां तोड यहां scheme को स्टॉक्त डरॉरा सबन्सेट, ऊरेखिए हो यह एक डिसाइइव डिक रिक ऊट अथा हू छिटा थेक्ला इन सो फो कि रोड सब्वास्मसषं स्सेवन वेल्स थैरेमिल्स तर्ड ऑ्कति हैं तीर गांड४्ला हुआ दक ज़ दर कुह भालग शाहन इंप अन थेक्ट वंध थैरंगनंता स्था साग्डियह ट्ड। concept इसटास पूर एक वा, जो मेंको दिखाना है, मिलें आप बकॉक डपना है और नियार्ट स्टाम्च जिनुर्म डेली मेन è symmetrical डेल बनता हा देख तो बहुत बहुत शाक जाट यह भी बट इस टक ने इक दिक्कत ने तर הח देखे यहां पा पिद्गे वी यहां पर यहां पर i.s यहां पर तो यहां पर जो stop loss आता है 51 रुपीज आता है यहां पर stop loss के साब से देखें तो almost almost 25% का stop loss आता है तो वह बहुत डीप हो जाता है तो फस्ट इस विक्स एंड सेकिंड डीजन इस कि इसमें stop loss फ़ड़ा दूर का आ रहा है मैं एक चीज जो अपनी वीडियो से अरभा बोलता हूं कि breakout वाले चार्ट्स तो बहुत लोग डाल रहे हैं I agree कि बहुत लोग आप लोग को दिखेंगे ट्विटर पर कि breakout इसमें आरा इसमें breakout आरा मैं सबसे बोलना चाहूंँगा कि आप देखिये कि कौन risk reward को सबसेदा ध्यान रखता मैं सीम चीज भर बोलता हूं और मैं आगी भी अरभा बोलूंगा ट्विटर पर बहुत कम लोग मिलेंगे जो रिस्क रिवार्ट का ध्यान रखते हैं कि यार रिस्क 10 रुपए आरी तो इसमें रिवार्ट 20 रुपए मिल रहा है बहुत लोग डालेंगे ऐसा कि जो स्टॉक आज 20% पर क्लोज हुआगा उनको ब्रेक आउट दिखा देंगे अब मालीजे जो भी स्टॉक लॉस सकते हैं वह आज की कैंडल का लोग भी रख लेता मालीजे तो स्टॉक का रिस्क रिवार्ट टूइस्ट हम फेवरेबल होना चाहिए उसके लिए दो बीस बीस परसंट के सब्सक्राइब और पढ़ने चाहिए वह थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि मार्केट अभी बहुत वालेट आगे लिए सो रिस्क रिवार्ट जब तक नहीं बैटेगा जब तक स्ट्रेट करने में स्टॉक में मज़ा नहीं आए तो इस आधा टू रीजन कि ग्यलांट सब्सक्राइब तो बहुत अच्छा रहा है अगर कर लिए अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए कुछ सजेशन और तो पॉमेंट बॉक्स में बताइए और दू सब्सक्राइबर चैनल जित्ता शेयर कर सकते हैं करें थैंकि गाइस वाइज फॉफिदेबल दे तुमोर्